हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। <clears throat> तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैं चैप्टर नंबर थ्री में उत्तर प्रदेश में जो कृषि व्यवस्था है उसको पढ़ाऊँगा, इसलिए मैं तीसरा चैप्टर उत्तर प्रदेश की कृषि व्यवस्था आपके सामने लेकर के आया हूँ। ठीक, इस चैप्टर में हम कृषि व्यवस्था से संबंधित सारे फैक्ट को जानेंगे, ठीक, सारे तथ्यों को समझेंगे और उसके जो व्याख्यात्मक प्रश्न हैं उनको भी हम जानने की कोशिश करेंगे। ठीक, तो सबसे पहले तो हम आंकड़ों पर चर्चा करेंगे। देखिए यहाँ पर हुआ क्या है, मैं बता दूँ किस प्रकार से आंकड़े हमारे प्रस्तुत हुए हैं। यहाँ पर देखिए कृषि से संबंधित पहले मैंने बेसिक्स चीज़ें उठाई है, कुछ आंकड़े उठाए हैं, फिर इसके बाद हम इसके विभाग को पढ़ेंगे। ठीक, उत्तर प्रदेश में कृषि विभाग को जानेंगे, कृषि विभाग की स्थापना कैसे होती है, फिर इसके बाद मंडी परिषद को समझेंगे, मंडी परिषद में हम मतलब उसके भी स्थापना वर्ष को जानेंगे। ठीक, और फिर इसमें हरित क्रांति को भी समझेंगे। कुल मिला करके उत्तर प्रदेश की कृषि व्यवस्था का जो हम सार है वो इस वीडियो में सीखेंगे। और इसके बाद फिर मैं धीरे से रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद की फसल, उत्तर प्रदेश की मिट्टियाँ, बागबानी फसल, इन सब चीज़ों पर धीरे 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 पूरे फैक्ट के साथ चैप्टर को ख़त्म करूँगा, क्योंकि लेखपाल की परीक्षा में इस चैप्टर से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या है, कृषि व्यवस्था से संबंधित प्रमुख आंकड़े। तो सबसे पहले हम कृषि व्यवस्था से संबंधित प्रमुख आंकड़े समझेंगे। सबसे पहला है देश के कुल कृषि योग्य भूमि का बीस प्रतिशत जो है वो है उत्तर प्रदेश के पास। मतलब पूरे भारत में, पूरे भारत में जो कृषि योग्य भूमि है उसका बीस प्रतिशत जो है वो अकेले उत्तर प्रदेश एक्वायर करता है, और उस बीस प्रतिशत भाग पर तिहत्तर प्रतिशत लोगों की जीविका का साधन क्या है, कृषि है। मतलब तिहत्तर प्रतिशत लोगों की निर्भरता कृषि पर है। इस प्रकार से देखा जाए उत्तर प्रदेश राज्य की कुल भूमि का अट्ठासी प्रतिशत भाग कृषि होती है। ठीक, अट्ठासी प्रतिशत यानी उत्तर प्रदेश के <clears throat> अगर हम कुल भाग को देख लें तो उसमें अट्ठासी प्रतिशत भाग ऐसा है जहाँ पर कृषि होती है, और उस अट्ठासी प्रतिशत भाग से हमें कुल अड़सठ प्रतिशत की आय होती है। बात समझ में आ गई? तो ये कुछ मुख्य मुख्य आंकड़े हैं, इनको ध्यान रखना। देश में कुल कृषि योग्य भूमि बीस प्रतिशत ठीक उत्तर प्रदेश के पास है, जिसमें तिहत्तर प्रतिशत लोग कृषि पर निर्भर हैं, और उस तिहत्तर प्रतिशत में से आगे क्या है, कुल भूमि का अट्ठासी प्रतिशत भाग पर कृषि होती है। यानी उत्तर प्रदेश के पास जो है, ये वाली जो बात आ रही है ये केवल पूरे इंडिया की बात आ रही है, और यहाँ पर जो अट्ठासी प्रतिशत है वो केवल उत्तर प्रदेश की बात है। उसमें से अड़सठ प्रतिशत की हमें आय प्राप्त होती है।
यहाँ पर देखिए, ये उत्तर प्रदेश में पूरी जो कृषि है उसका एक ढांचा मैंने दिया हुआ है, जिसमें से 45% भाग पर गन्ना होता है। जो पूरी अगर उत्तर प्रदेश की भूमि की बात करें उसमें 45% भाग पर गन्ना होता है, 14% भाग पर तिलहन होता है, 38% भाग पर आलू होता है और 20% भाग पर अन्य खाद्यान्न होता है। ठीक, तो इसको ध्यान रखना। अब देखिए सर्वाधिक क्षेत्रफल कौन एक्वायर कर रहा है? सर्वाधिक क्षेत्रफल जो है ये आपका गन्ना एक्वायर कर रहा है, ठीक, जो को जो कि 45% लिए हुए हैं। तो इस बात का भी ध्यान रखना। इतनी बात समझ में आ गई, आगे बढ़े, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट बात आती है, देखिए यहाँ से प्रश्न पूछा गया है, इस प्रश्न पर विशेष गौर कीजिए, समझिए। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, हमने क्या बताया, 73% खेती होती है। उस 73% में ये आंकड़ा भी ध्यान रखना, जो 73% से अधिक किसान हैं वो कैसे हैं, सीमांत किसान हैं। कैसे किसान हैं? सीमांत किसान है। उसी में सीमांत किसान की ये डेफिनेशन दी है जो कि बहुत बार पूछी गई है। तो जिन किसानों के पास जो भूमि है वो एक हेक्टेयर से कम होती है, एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले जितने भी किसान होते हैं उनको हम सीमांत किसान की श्रेणी में रखते हैं। ओके, बात समझ में आ गई? चलो इतनी बात समझ में आ गई। तो इसके साथ ये भी समझ लीजिए कि खेती से तात्पर्य क्या है। अगर खेती की पूछी जाए परिभाषा तो खेती की परिभाषा क्या बताएंगे? समझिए, वर्ष में शुद्ध, वर्ष में शुद्ध खेती यानी कि किया गया क्षेत्र और वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक, वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो उसको हम खेती की संज्ञा देते हैं। वर्ष में शुद्ध खेती यानी कि जो एक क्षेत्रफल है जहाँ पर शुद्ध रूप से खेती की गई है और उसी क्षेत्रफल में एक से अधिक बार खेती की गई हो, उसी को हम खेती की श्रेणी में रखते हैं। ध्यान रहेगा? चलो उतनी बात समझ में आ गई। चलो बात करते हैं अब उत्तर प्रदेश में हरित क्रांति से संबंधित कुछ आंकड़ों की। तो जैसा कि आपने पढ़ा होगा कि हरित क्रांति के जो भारत में जनक हैं वो एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। ठीक है, तो इसकी जो शुरुआत होती है उसको भी ध्यान रखना। देखिए हरित क्रांति के जो चरण थे वो दो चरण थे। ठीक, प्रथम चरण उन्नीस सौ छियासठ से लगाकर सड़सठ तक चला, जो कि गेहूं पर सबसे ज़्यादा फोकस किस पर हुआ, गेहूं पर। ठीक, गेहूं का उत्पादन प्रथम जो चरण था उसमें सबसे सर्वाधिक होता है। इसके बाद द्वितीय चरण आता है। द्वितीय चरण कब आता है? द्वितीय चरण इसका प्रारंभ होता है 1977 से लगा करके 1978 तक। ओके, अब इसका फोकस किस पर था? इसका फोकस जो था वो चावल पर था। प्रथम चरण में गेहूं पर फोकस, दूसरे चरण में चावल पर फोकस। अब देखो <clears throat> यहाँ पर समझिए, प्रथम चरण में उन क्षेत्रों को लिया गया था जहाँ पर जो वर्षा है, जो पर्यावरण है, वो खेती के अनुकूल है, लेकिन ऐसे कुछ क्षेत्र बाकी रह गए थे जो केवल और केवल मानसूनी वर्षा पर ही निर्भर थे। तो वहाँ पर हम दूसरा चरण लेकर के आते हैं हरित क्रांति का। बात समझ में आ गई? तो इसी में एक छोटा सा ये स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को भी समझ लीजिए। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बारे में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश के पूर्वी एरिया में जिधर हम, ठीक है, अगर हम पूर्वी एरिया की तरफ चले जाएंगे तो इधर हम खरीफ की फसल ज़्यादा से ज़्यादा देखेंगे, और अगर हम इधर पश्चिम की तरफ चले जाएंगे तो यहाँ पर हम रबी की पैदावार ज़्यादा देखेंगे। तो ये थोड़ा सा <clears throat> इसको समझ लेना, ये कुछ हरित क्रांति से संबंधित आंकड़े थे। इतनी बात समझ में आ गई? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में कृषि विभाग की। देखिए, कृषि का विस्तार करने के लिए कृषि विभाग की बहुत बड़ी आवश्यकता थी, तो इसी को ध्यान में रखते हुए इसकी स्थापना 1875 में की जाती है। ध्यान रखना, 1875 में की गई। और 1919 में ये जो कृषि विभाग था, जो कृषि क्षेत्र था, उसको एक प्रांतीय विषय के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया। प्रांतीय विषय के रूप में अगर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है तो कृषि विभाग कैसा हो जाएगा? कृषि विभाग एक स्वतंत्र विभाग बन जाएगा। तो इसलिए 1919 में ही कृषि विभाग एक स्वतंत्र विभाग बना दिया गया। अब कृषि विभाग के अंतर्गत बहुत सारे विभाग आते हैं, जैसे कि हम बात कर लें उत्तर प्रदेश बीज विकास निगम, राज्य बीज मानक प्रमाणीकरण संस्था, राज्य कृषि प्रबंधन संस्था, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद। तो इस प्रकार से कुछ इसकी कृषि से संबंधित विभाग हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक, एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे बात करते हैं राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद की। राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद की इसकी स्थापना कब होती है? इसकी स्थापना होती है 1973 में, ठीक। और चलिए आगे पहले समझते हैं, इसको थोड़ा सा हम ऊपर करते हैं। बात कर रहे थे हम राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद की। तो सबसे पहली बात आती है कि आखिर इसकी स्थापना ही क्यों की गई। समझिए हुआ क्या, वर्ष 1973 में जो मंडी समितियां थीं इनमें विभिन्न गतिविधियां जो होती थीं और जो योजनाएं आती थी उस उन योजनाओं का जो कार्य योजन है वो अच्छे प्रकार से हो, एक मार्गदर्शन हो, नियंत्रण हो, तो उसको देखते हुए कृषि उत्पादन मंडी परिषद की स्थापना की गई थी और उसमें इसने बहुत सारे सकारात्मक कार्यों को भी अंजाम दिया। जैसे कि एक आंकड़े के अनुसार अगर हम देखें तो जो कृषि वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर था, कौन सा वर्ष? उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर था। तो उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर के अगर हम देखें ठीक, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में जो कुल आय थी, क्या थी, जो कुल आय थी वो उन्नीस सौ अठारह उन्नीस बीस, उन्नीस अठारह उन्नीस बीस में बढ़ गई। अठा दो हज़ार अठारह उन्नीस में वन पॉइंट नाइन टू करोड़ से बढ़ करके अठारह सौ पैंतीस दशमलव एक चार करोड़ रुपए हो गई थी। तो इतना अगर लाभ कमाया है, इतना अगर मुनाफा कमाया है, तो ये केवल और केवल राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद की वजह से, ठीक है, क्योंकि इसके गठन होने के बाद जो कार्य योजनाएँ थी वो ज़मीनी स्तर तक आती थी उतर करके, ठीक। जैसे कि बेहतर भंडार की सुविधा प्रारंभ हो गई, बाज़ार में जो जो निर्माता थे, विक्रेता थे, उनको सुविधाएं मिलने लगी, बाज़ार समितियों की स्थापना होने लगी। तो इस प्रकार से नाप तौल में भी बहुत सारे सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिले। तो इस प्रकार से राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद की स्थापना होने से बहुत सारे लाभ हमें देखने को मिलते हैं। तो इस क्लास में हमने क्या-क्या जाना, इस क्लास में हमने कृषि से संबंधित कुछ आंकड़े जाने, हरित क्रांति के बारे में जाना, उत्तर प्रदेश कृषि विभाग की स्थापना कब हुई, उसके अंतर्गत कौन-कौन से विभाग आते हैं ये जाना, और राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद के बारे में जाना। नेक्स्ट क्लास में हम राज्य की नई कृषि प्रणाली को भी जानेंगे, कृषि जलवायु प्रदेश कौन-कौन से होते हैं इसको जानेंगे, मिट्टियों का भी अध्ययन कर लेंगे, मिट्टियों के बाद जो अन्य फसलें हैं उनका भी अध्ययन करेंगे। तो ये हमारी तीसरे चैप्टर की फर्स्ट क्लास थी, ठीक, पहला पार्ट था। दूसरे पार्ट को ज़रूर अटेंड करिए ताकि आपकी जो तैयारी है वो अच्छे से हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।